रविवार को हुई मुजफ्फरनगर में किसान महापंचायत में राकेश टिकैत ने बीजेपी पर तमाम आरोप लगाए, लेकिन इन्हीं आरोपों का जवाब देने के लिए हमारे साथ इस समय मौजूद हैं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और हरियाणा विधानसभा के पूर्व स्पीकर कुलदीप शर्मा। उनसे जानते हैं। सर, कल किसानों की महापंचायत हुई, सबसे पहले किस तरह से देखते हैं और कांग्रेस को इससे कितना फायदा होने वाला है?
देखिए, जिस प्रकार सरों का समंदर और वो भी देश के हर कोने से उमड़कर कल मुजफ्फरनगर की रैली में पहुंचा है, अभी आसपास के इतिहास में इतना बड़ा जनमानस का इकट्ठ हुआ नहीं था। अभी मुझे नहीं याद कि 4-5 साल में कभी रैलीज हुई हैं, लेकिन इतनी बड़ी रैली और इतनी पार्टिसिपेशन उसमें हर सेक्टर की रही है। पंजाब, हरियाणा, हिमाचल, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, सब प्रदेशों से लोग आए हैं। तो मैं देखता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के लिए उत्तर प्रदेश की राजनीति में खास तौर पर, क्योंकि उत्तर प्रदेश की राजनीति सारे देश की राजनीति को इम्पैक्ट करती है, और उत्तर प्रदेश में जिस प्रकार की राजनीति का अनुसरण माननीय श्री योगीनाथ जी कर रहे हैं और देश में जिस प्रकार की एंटी फार्मर पॉलिसी को माननीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार कर रही है, दोनों को जोड़कर देखा जाए तो मैं समझता हूं कि जन सैलाब इस बात की गवाही और शहादत है, सबूत है कि हवाओं का रुख पलट चुका है।
तो कांग्रेस को फायदा होगा।
देखिए, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि किसानों का रुख एंटी बीजेपी रहेगा। और देखिए, जैसे पश्चिमी उत्तर प्रदेश का एक सेगमेंट आप ले लीजिए, वहाँ पर 110 सीटें आती हैं, जहाँ से 110 में से majority of seats 70-80% seats BJP को गई थी। और उसी क्षेत्र में इतनी बड़ी रैली होना, इतना बड़ा इकट्ठ होना अपने आप में एक संकेत है जो भारतीय जनता पार्टी समझ पाए या ना समझ पाए, ये उसकी बात। जहां तक कांग्रेस के फायदे की बात आपने कही, देखिए, कांग्रेस किसान आंदोलन का समर्थन कर रही है। पहले दिन से शीर्ष नेतृत्व से लेकर प्रदेश नेतृत्व तक के लोग कांग्रेस के इस किसान आंदोलन का समर्थन कर रहे हैं। किसानों पर लाठीचार्ज हुआ, अश्रु गैस छेड़े गए, वाटर कैनन्स मारी गई, करीबन 500 550 किसान आंदोलन के इस 9-10 महीने के सफर में चले गए दुनिया छोड़कर। और अब जो रुख है कि सरकार उनसे बात ही नहीं कर रही। देखिए, दुनिया का सबसे बड़ा जनतंत्र है, कोई भी सरकार लोक भावनाओं का प्रतीक हुआ करती।
लास्ट और संगठन पर विस्तार से थोड़ा सा बता दीजिए कि क्या संगठन अब बनेगा या इसी तरह से खींचतान चलती रहेगी।
देखिए, बड़े प्रयास हो रहे हैं कि हरियाणा में कांग्रेस का एक संगठन खड़ा हो, उसकी बहुत कमी महसूस की जा रही है। जो आपने कहा था कि इफेक्टिव अपोजिशन के रूप में कांग्रेस दिखाई नहीं दे रही है, आपने यहाँ भी कहा कि सदन में नहीं दिखाई दे रही, और इतनी बड़ी प्रेजेंस के साथ 31 MLAs हैं। देखिए, संगठन किसी भी पार्टी, किसी भी सरकार की मां हुआ करता है, जमीन किसी भी पेड़ की जड़ हुआ करता है, तना हुआ करता है, जिसके सहारे बिल्डिंग्स खड़ी होती हैं, वो पिलर हुआ करता है, वो संगठन हुआ करता है। कोई भी सत्ता में आता है वो संगठन के माध्यम से आ सकता है, इसलिए संगठन बड़ा महत्वपूर्ण है और उस संगठन की संरचना करना उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण है और तुरंत करना उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि समय बीत रहा है। Time and tides wait for none. तो किसी की इंतजार नहीं करेगा अभी कांग्रेस का संगठन बनेगा तब हम कांग्रेस में कूद के चढ़ेंगे। इसलिए इस काम को जितना जल्दी हो बैठकर लीडरशिप को निपटाना चाहिए।
धन्यवाद सर। आपने सुना जो कि haryana congress के वरिष्ठ नेता व हरियाणा विधानसभा के पूर्व स्पीकर कुलदीप शर्मा को, जिन्होंने साफ तौर से कहा है कि यदि कांग्रेस का जल्द ही संगठन नहीं बनेगा तो कांग्रेस को इसी तरह से और भी भुगतान भुगतना पड़ सकता है। कैमरामैन जयदेव के साथ गुलशन ग्रोवर, गुरुग्राम।